हेलो अब्रेबन आज मुने स्कूशिंग वार्ड इसके बोला गया है कि एक वील है इसका विट आपका 900 न्यूटिल दिया गया है और उसकी रेडियस ही के 300 mm वो एक ब्लॉक यूपर होडेंडर फ्लोर पर रखा गया है और व्यू हर जिवय पर जीरो है बोला गया कि पी की मिन राफंज करने के लिए ब्लॉक बनाना होगा विह 25 q ब्ल्यस सो यहां पर आएगाफ देगभा वाफछार मैं इसको अनुक्त नियूट्टिल थे वेट नाइन हंडर ड्यूटन एक्जेटली डाउनवर्ड डारेक्शन में पी की मिनिमाम वैल्यू एक होरिजन्टल लाइन एक आर एक अब बात आती एंगल की हमें इसकी एंगल चाहिए पी माल यह थीटा एंगल पे है उस थीटा के हिसाब से ही डिसाइड होगा कि पी की मिन तो आप देखिए एक वील का एक साइड ही जो रेडिस के पराबर है 151 ब्लॉप की हैडल दी गई है अगर हम देखेंगे एक पर्पेंडियर ड्रॉप लेते हैं तो यह हैडल थी एंडर्ड थी ब्लॉप मैनस हो गया तो यह आपकी बचेएगी 150 mm यह आपका 300 mm की आसपास हो गया और यांगल को हम लोग दूख कह सकते हैं इस हेलाएंगल अलफा तो इस दाइंगल अलफा नौ लोग अल्फा की विल जाएगी 30 टी तो भून यहां पर दे दिया एंगल अलफा की वाल्यू घ्टी ओर किस ठीटा पर है पॉसे निकालना है अब क्या करेंगे हम्हाइब श्वाई से हम लामी श्वर में अपलाई कर सकते हैं हमाई हमाई श्वाई से हैं प्रंडेशन ओफ एकलिम भी अप्लाई कर दें सो और ए डिवाइड बाई साइन ये 90 पेस्टीटा मिस 90 प्लस थीटा हिइज इक्वर्टू पी की कि minimum value जो हमें निकालना है in this value so यह 90 है और alpha का 30 आ चुका है so यह आपका जाएगा sin 120 is equal to 900 divided by sin of alpha यह 30 minus हुग तो 150 बचेगा तो यह angle जो हमारा बचेगा that is 150 minus theta आई हो कि यहां तक बात आपको सोज में आई होगी अब अब ही क्या करना है कि हम observe करें कि यहां से पी की minimum value के लिए यह आपको constant value है यहां पर आपका यह आमें आरहें नहीं पता है आप इन दोनों के equal कीजिए sin 120 की value constant है 900 की value constant है so p की minimum value के लिए इसको maximum होना पड़ेगा तो for p minimum sin 150 minus theta should be maximum इसकी value आपकी हो सकती है 1 के equal so 150 minus theta is equal to sin की inversely को 90 degree हो गया तो theta is equal to आजाएगा 60 degree के angle पे यह angle अगर theta आपका है और 60 degree पर है तो हमें p की minimum value में achieve होगे अगर यह आपका आ गया हम वापस p की minimum value निकालना चाहते है इसको वापस आप put करते है तो p min is equal to sin 120 is equal to 900 because इसकी value अपकी हो जाएगी 1 तो यहां से p की minimum value जो आपको मिलेगी that is 779.42 और वापस हम आर को निकालना चाहते है तो यहां से हमारी आर की value मिल जाएगी 450 यह तो एक method हुआ हमें solve करने के लिए आयो किसी समझ में आई होगी लेकिन अधर हम इसको किसी shortcut method से कि किसी हम इसको रिकालना चाहते है तो हम इसको क्या को सकते है तो मैंने आपको बोला है कि moment की condition होती हूँ बहुत ज्यादा helpful होती है बस आपको point चूज करना आजा है कि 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 क्या हमें moment लेना है हम लोग क्या करेंगी कि देखिए इस question का alternative method एक पॉइंट पर reaction हमारा भी interest नहीं है वह बाद हम निकाल सकते हैं हम एक एक बाप moment लेने तो हमारी condition exist करेगी तो देखिए यह distance आपकी है हम इस distance को कुछ निकाल सकते हैं यह 150 दिया हुआ है 300 दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ है इस ते लिगा किया यह आपका 300 mm यह आपका है 150 mm हम इस distance को एजूम कर लेते हैं x so 150 square plus x square is equal to 300 square तो x की value आपकी आजाएगी यहां से 259.8 mm इस तिक आलने के बाद आप एक about moment लेलो तो sigma m about h equal to 0 clockwise forces का moment जोगलो उसको posture जोगता रहा है तो देखिए मैं a के about moment ले रहा हूँ हमने a पर पिकी finger रखी p की minimum value clockwise so p की minimum value अब minimum time होगा कि मैंने आपको moment के lecture में डिसकस किया था कि यह आपकी आपकी sortage distance अब भी जबी इसको perpendicular होगा तो इसको perpendicular के लिए distance आपकी radius के ब्रावा हो जाएगी हम इसको 300 लिख रहेते हैं पर 79.42 newton आएगी जो पिछले वाले question के साथ पिछले वाले measure से से यह value आई थी so आप इस तरीके से question के solve कर सकते हैं जो p की minimum value पूछा गया अगर r बोला गया तो आपको तो फिर यह solve करना ही पड़ेगा okay तो theta degree यानि कि 60 degree पर यह आपका minimum value achieve होगी अगर मालेजे आपको करना है जो question for the homework क्या है कि आपको इस p को exactly horizontal करना है यह floor है इस p को लोगों ने horizontal रग दिया और इस p की value बतानी इस condition में अपने answer आपको comment box में गिर सकते हैं अपने आपको क्या है